आचार्य श्री नमोस्तु। आसाम से सुमत जैन शंका कर रहे हैं कि जो शांति धारा है, पहले हर मंदिर में शांति धारा नहीं होती थी, पर आज हर क्षेत्र हर मंदिर में शांति धारा हो रही है, पर हम लोगों को अर्थ मालूम नहीं और शांति धारा का महत्व भी मालूम नहीं, फिर भी हम लोग कर रहे हैं। इसका क्या कुछ आगम में प्रमाण मिलता है? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
पहले शांति धारा का प्रचलन नहीं था, आज है, ऐसा नहीं बोलने का। अरे शांति धारा का प्रचलन नहीं होता तो शांति धारा का निर्माण कैसे होता? निर्माण हुआ है, इसका मतलब है कि पहले भी शांति धाराएं होती थीं, पर यह है कि विशेष प्रसंगों में होती थी और विशेष गुरुओं के मुख से हुआ करती थी, पर होती बहुत थी। जहाँ जहाँ भी गुरु जाते थे वहाँ होती थी। आज वर्तमान में हमको जो है सोशल मीडिया में या टीवी ना टीवी जैसे aadinath टीवी है, इस के माध्यम से हमें सुनने को बहुत मिलती हैं और मंदिरों में भी बहुत जगह होने लगे हैं। लेकिन पहले भी कई मंदिरों में शांति धारा होती थी। देखते थे हर गांव में कोई ना कोई विद्वान होता ही होता था, व्रती होते थे या कोई वहाँ से आसपास मुनिराजों का आवागमन होता था, तो उन प्रसंगों में मुनिराज से मुख से शांति धारा सुनते थे। शांति धारा क्या है पहले तो ये समझो। शांति धारा महाअभिषेक है। एक होता है लघु अभिषेक और एक होता है महाअभिषेक। लघु अभिषेक मतलब नित्य अभिषेक, जो आप प्रतिदिन मंदिर में भगवान का अभिषेक करने के पहले सारी क्रियाएं करते हो और उसमें जो मंत्रों का उच्चारण करते हो और अभिषेक करते समय जो छोटा सा मंत्र बोलते हो, वह आपका जो है लघु अभिषेक है। महाअभिषेक, महाअभिषेक जिसमें विशेष विशेष मंत्रों का उच्चारण किया जाता है और विशेष कार्य की सिद्धि के लिए ही किया जाता है। कोई व्यक्ति स्वस्थ नहीं, स्वस्थ नहीं है, उसके स्वास्थ्य लाभ के लिए किया जाता है। किसी को किसी प्रकार की परेशानी है तो उसको दूर करने के लिए किया जाता है। वहाँ पर उसके धारा के साथ नाम लेकर के कि हे प्रभु, इस धारा में उसका जो है दुख सुख जो है, जो दुख है वो दूर हो जाए, उसकी कठिनाइयाँ परेशानियाँ जितनी हैं दूर हो जाएं, इस विशेष रूप से शांति धारा में उसका नाम उच्चारण लेकर के किया जाता है। आप देखिए महाअभिषेक में ऐसे ही मंत्र तो लिखे गए हैं, सर्व विघ्न दूर हो जाएं, सर्व कार्य सिद्ध्यर्थम कुरु कुरु स्वाहा, ठीक है ना, शांति रस्तु नित्यमारोग्यमस्तु। ये किसके लिए किया जा रहा है? भगवान के लिए थोड़ी किया जा रहा है। जो भक्त कर रहा है महाअभिषेक या शांति धारा, वो उसके लिए ही किया जा रहा है, वो उसी के लिए ही बोला जा रहा है और ऐसे ही मंत्रों का उसमें जो है उच्चारण होता है। साथ साथ में जो व्यक्ति कर रहा है उसके साथ साथ में और भी जगत में जितने जीव हैं, जितने भी प्राणी हैं, उनके जीवन में भी इसी प्रकार से सुख मिले, शांति मिले, आनंद मिले। तो ये भावना से भी बड़ी सुंदर भावनाओं को प्रकट किया जाता है कि देखो कितनी विशालता है कि सभी जीव सुखी रहें। ऐसी यह महाअभिषेक महाशांति धारा की परंपरा है। और मैं आपसे कहूँगा कि यदि आचार परमेष्टि वहाँ पर आए तो उनके मुख से शांति धारा जरूर बुलवाना, क्योंकि उसमें लिखा है स्वशिष्य परशिष्य वर्गः प्रसिदन्तु नः, अपने शिष्य और पर शिष्य सभी के जीवन में प्रसन्नता आए, ऐसा लिखा है। तो इसका मतलब कि शिष्य किसके होंगे? आचार्य के होंगे ना। तो आचार्य के मुख से वो महाअभिषेक महाशांति धारा हो तो कार्य की सिद्धि नियम से होना ही होना है। यदि किसी आचार्य परमेष्टि के मुख से शांति धारा बोलती है, महाअभिषेक बोलता है, तो जो यजमान है उस यजमान को लाभ मिलना ही मिलना है। इसलिए साधु संतों के आचार्यों परमेष्टि के मुख से यह शांति धारा महाअभिषेक हो तो सोने में सुहागा होता है। तो ये मैं कहना चाहता हूँ, प्रचलन तो बहुत था सब जगह पहले, क्योंकि इतने सारे मंत्र लिखे गए हैं तो पहले तो लिखे गए, तब प्रचलन होगा तभी तो लिखे गए हैं। और अभी जो वर्तमान में है हमको बहुत टीवी आदि के माध्यम दिखाई देता है, पर प्रचलन पहले भी था शांति धारा का।
आचार्य श्री नमोस्तु। सूरजमल जैन सलूम्बर राजस्थान से शंका कर रहे हैं कि जो पद्मावती और धरणेंद्र जी की पूजा क्या अष्टद्रव्य से करना चाहिए या और कोई विधि है? कृपया शंका का समाधान करें। नमोस्तु आचार्य श्री।
जो हमारे तीर्थंकर भगवान हैं उनके एक सेवक देव होते हैं, सेविका देव होते हैं, यक्ष और यक्षिणी, रक्षक देव भी कहते हैं। और ये समय दृष्टि होते हैं, इनको हम आवाहन आदि करते हैं। इसके अलावा और भी देवी देवता होते हैं, चारों जो हैं प्रकार के वैमानिक, भवनवासी, व्यंतर और ज्योतिष। इन सभी को panchkalyanak प्राण प्रतिष्ठा आदि में या महान जो बड़ी पूजाएं की जाती हैं उन सब में इनको बुलाया जाता है। तो उस समय भी उनको अर्घ दिया जाता है। अर्घ चढ़ाना और अर्घ देना दोनों में अंतर है। भगवान के लिए जब हम भगवान की जब हम पूजा करते हैं तो उसमें अर्घम निर्वपामिति स्वाहा कहते हैं।
और जब देवी देवताओं को भी आवाहन करते हैं कि आप यहाँ पर आइए, वायु कुमार देव यहाँ पर आइए, अग्नि कुमार, जो भी प्रकार के देव को बुलाया जाता है, बिना उसके panchkalyanak हो नहीं सकता है, तो उनको ग्रहण ग्रहण या समर्पयामी, ये अर्घ आदि को आप ग्रहण करें, ग्रहण करें और हमारे अनुष्ठान में, हमारे इस पूजा पूजा पाठ के विधान में आप भी आइए और आप भी पूजा पाठ करके प्रभु अपने जो है कर्मों की निजरा कीजिए और अपनी भक्ति को प्रदर्शित कीजिए। किसी भी प्रकार से हमारे महाअनुष्ठान में, यज्ञ में, हवन में और पंचणक में कोई विघ्न बाधा ना आए, इसका भी आप जो है हमें सहयोग कीजिए इस भावना से। तो उनको भी अष्ट द्रव्य का जो है ग्रहण ग्रहण करके या समर्पयामी करके उनको भी ये दिए जाते हैं। आप देखिए ध्वजारोहण होता है, कई लोगों ने ध्वजारोहण देखा होगा। जब भी कोई कार्यक्रम प्रोग्राम होता है तो पंडित जी ध्वजारोहण कराते हैं, तो वहाँ भी तो अष्ट द्रव्य से क्या होती है, पूजा आदि होती है। तो वो वहाँ पर देवी देवताओं को वहाँ भी वो ग्रहण ग्रहण करके उनको समर्पयामी करके वो वो अर्घ आदि देते हैं। ऐसी प्रतिष्ठा पाठ आदि में विधियों में दी हुई है, जो हमारे क्रिया ग्रंथ हैं उनमें ये सब चीज़ें लिखी होती हैं। तो उसके अनुसार तो कहीं भी शास्त्र में बाधा नहीं है कि उनकी वो होती नहीं है। पूजा की बात अलग है, पूजा तो वीतरागी भगवान की ही होती है, वहाँ पर हम आराध्य देव परमात्मा को मानते हैं। यहाँ पर हम जो है अपने अनुष्ठान की निर्विघ्न समाप्ति के उद्देश्य से उनका आवाहन आदि करते हैं, तब उनको अर्घ आदि समर्पित करते हैं।
सभी को सादर जय जिनेन्द्र। पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से आप सभी की शंकाओं का नित्य समाधान आगम के अनुसार किया जा रहा है और ये इसका प्रसारण aadinath TV channel के माध्यम से हो रहा है। अगर आपके मन में किसी भी प्रकार की कोई भी शंका है तो आप हमें नीचे दिए गए नंबर पर बेझिझक भेज सकते हैं और आपकी शंका का समाधान पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से aadinath TV channel के माध्यम से किया जाएगा। तो आप हमें अपनी शंकाएं भेजें और पूज्य गुरुदेव के मुखारविंद से अपना समाधान पाएं और अपनी शंका का समाधान करें। जय जिनेन्द्र।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।